महराष्ट में चुनाव आने बाले हैं और किसानों के तमाम मुद्दे हैं, किसानों की तमाम परिशानिया हैं जिसको लेकर अब सरकार दवाव में हैं हमारे साथ कॉंग्रेस किसान के नेता नाना पटोली जी है पर्डोली जी नागपूर में जैसे संत्रा किसानों के अभी कई हम लोगों के पास प्रोटेस्ट आए कि उनकी फसल बरबाद हुई है बार से बारिश से और सूखे से सरकार से मुआपजे की मांग हो रही है सरकार कुछ सुननी रही है आप लोग उस पर क्या कर रहे है हम लोग होंते है एजिटेशन शुरू है कॉंगरिस के तरफ से और सरकार से आप किसान को उमीद नहीं रही है अभी शिवसिना ने भी सवाल उठायते है प्रधान मंतरी फसल बीमा योजना को लेकर जिसमें कई लाग किसानों को योजना से बाहर कर दिया था तो शिवसिना भी सवाल उठा रही है और इसको लेकर आप क्या समझने है प्रधान मंतरी फसल बीमा योजना का स्कोप क्या ह की सिसिना ने और एलाइसी के ऑपिस में मोरचा लेके गई प्रिलाइनस के ऑपिस प्रिलाइनस गई आपको यह लगता है जो चिनाव होने विदան्वा में उसमें किसान एक बड़ा मुद्ड़ बनें गए महराज में किसान है, बेरोजगारी है, चोटा ब्हापारी है और गरीब है, यह सब इशू अमारी महराज के इसमें है और मैं आपको कई बार कहाएं कि महराज में कॉंग्रेस, आलाइंस की गवर्मेंट इस बार चुनाओं में आएंगी जब लोकसभा के चुनाव हुए थे तो हम लोग विधान सभा में क्या रननीती बदलेंगे या कैसा लग रहा है अब आपको तो पता है कि जब चुनाव परलामेंट के शुरूत थे तो उस समय के रननीती सेंटर लेवल से बनती थी और उनके आधार पर ये सब चुनाव के प क्रिया बनी लेकिन ये स्टेट का इलेक्शन है और स्टेट के इलेक्शन में स्थानिक मुद्दों को बहुत ज़्यादा प्राधाने देना पड़ता है और किसान का मुद्दा उसमें सबसे ज़्यादा ताकत से सामने आने वाला है और किसान ये सबसे बड़ी ताकत महराश में हैं और किसान ही भंडवी सरकार को ओंदे मों सुलाएंगे और देखते हैं कि विदानसभा चुनाओं में कॉंग्रेस किसानों की मुद्देगों किस इस्तर पर उठाती है और सरकार के लिए कितनी बड़ी चुनाओधी बना पाती है दिली से कैमरा परसनल विविक भट्टाजार के साथ शेशांग पठक सुराज एक्सप्रेस